मेरे प्यारे परिवार जनों, जब हम अपनी आँखों के सामने ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं, तो जीवन धन्य हो जाता है। ऐसी एतिहासी घटनाएं राष्ट जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है। ये पल आव विश्मनिय है, ये च्छा अभुपुर्व है, ये च्छा विक्सीद भारत के संखनात का है, ये च्छा नए भारत के जैगोश का है, ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है, ये च्छा जीत के चंद्रपत पर चलने का है, ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है, ये च्छा भारत में नई उर्जा, नया विश्वास, नई चेतना का है, ये च्छा भारत के उदयमान, भाग्य के अहवान का है, अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकि ये अमर्थ भर्सा हुई है, हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया, और हमारे वेज्ञानिक साथियों न भी कहा, इंडिया इज नाव अन दे मून, आज हम अंतरिक्ष में नए भारत की नई उडान के साक्षी बने हैं, साथियों, मैं इस समय ब्रिक्ष समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफरीका मैं हूँ, लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महा भियान पर भी लगा हुआ था, नया इतिहास बनते ही, हर भारतिय जश्न में डूब गया है, हर गर में उत्सव शुड़ू हो गया है, रदे से मैं भी अपने देश वाच्चियों के साथ, अपने परिवार जनों के साथ, इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ, मैं टीम चंद्रियान को, इस्रो को, और देश के सभी वैज्ञानिकों को, जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, जिनोंने इस पल के लिए, वर्षों तक इतना परिश्न किया है, उत्सा, उमंग, आनंद और भावुक्ता से भड़े, इस अध्वुत पल के लिए, मैं 140 करोर देश वाचियों को भी कोटी-कोटी बढ़ाईया देता हूँ, मेरे परिवार जनों, हमारे वैज्ञानिकों के परिश्रम, और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिणी द्रू पर पहुँचा है, जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुँच सका, अब आज के बाद से चांद से जुड़े मिठक बदल जाएंगे, कथानक भी बदल जाएंगे, और नई पिड़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी, भारत में तो हम सभी लोग धर्ती को मा कहते हैं, और चांद को मामा बुलाते हैं, कभी कहा जाता था, चंदा मामा बहुत दूर के हैं, चन्दा मामा बहुत दूर के हैं, अब एक दिन वो भी आएगा, जब बच्चे कहां करेंगे, चन्दा मामा बास एक टूर के हैं। चन्दा मामा बच्चे कहां करें। उल पूल मेड़ करें। था बच्चे कोंट्री अभी इन्यान। इंदा मुंशनीच में वान गोंड़ मुंशनीच कहां करें। इंदा एक इंदान। इंदा स्थे लीर इंप की अविश्यार टूर इंदान। ल ότι वह प्क्रवी इप्रशेटी वार वाम इप्रवा वाम आ ए Hert पामिलीच उन्तर अप्रनाइग ओर भीरंग अक्रॉप इस्यूम केड़िए विस Sumant तूमति अप्रच ट्राकॉच सिह य constitutionalist and that we represent, has been welcomed universally. Our moon mission is also based on the same human-centric approach. Therefore, this success belongs to all of humanity. And it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world, including those from the global south, are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. मेरे परिवार जनों, चंद्रयान महाभियान के युपलब्दी, भारत की उडान को चंद्रमा की कच्छाओं से आगे जाएगी. हम हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ पर्खेंगे, और मानों के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे. हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांख्शी लक्षत ताई किये हैं. जन्द ही सूर्य के विश्त्रित अध्यन के लिए इसरो आदित्य एलवन मीशन लॉंच करने जा रहा है. इसके बाद शुक्र भी इसरों के लक्षों में से एक है. गगन यान के जरिये देश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है. भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काई नौर्द लिमीट. साथियों, साइन्स और टेकनलोजी देश के उजवल भविश्य का आधार है. इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा. ये दिन हम सभी को एक उजवल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा. ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिद्धी का रास्ता दिखाएगा. ये दिन इस बात का प्रतीक है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है. एक बार फिर देश के सभी वैज्यानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के मिशन के लिए धेरो शुब कामना है. बहुत बहुत धन्यवाद. बहुत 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 toती है.